हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि Tata Neu एप्लीकेशन में UPI Registration कैसे करते हैं, यानी Bank Account कैसे लिंक कर सकते हैं। तो Tata Neu एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा आपके स्क्रीन पर। आपको नीचे में बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइज। नीचे में एक ऑप्शन दिखेगा टाटा पे, टाटा पे पर क्लिक करना है। टाटा पे पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइज तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर देख सकते हैं guys, Tata Pay smart secure way to pay, यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है गाइज, रजिस्टर नाउ पर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो चलिए रजिस्टर नाउ पर क्लिक करते हैं। अलाउ कर लेना है। अलाउ करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे कुछ समय वेट करना है, एसएमएस सेंड किया जाएगा, उसके बाद एसएमएस डिलीवर्ड, उसके बाद मोबाइल वेरिफिकेशन। यहाँ पर देख सकते हैं सारा कुछ हो गया। अब यहाँ पर लिख रहा है set up my UPI, set up my UPI पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना Bank Account सेलेक्ट करना है। जैसे मेरा जो Bank Account है पेटीएम पेमेंट बैंक है, वो सिलेक्ट कर लिए। सिलेक्ट करने के बाद देख सकते हैं मेरा यहाँ पे आ चुका है Bank Account डिटेल्स। उसके बाद नीचे में नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाइज तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ गया। यहाँ पर देखिए मेरा जो UPI सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है, मेरा Bank Account लिंक हो गया है Tata Neu एप्लीकेशन से। तो देख सकते हैं हो चुका है सारा कुछ। अब यहाँ से स्कैन करके पेमेंट भी कर सकते हैं गाइज, और पेमेंट के लिए रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, और यूपीआई की मदद से हम किसी दूसरे Bank Account में हम पैसा भी सेंड कर सकते हैं, यूपीआई आईडी पर पैसा सेंड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। इसी तरह के नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you.